हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप लोग? आशा करती हूँ अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे और मस्त होंगे। तो देखिए, आज मैं बनाने जा रही हूँ लिट्टी और चोखा। तो बरसात का मौसम है, वर्षा होते ही हमारे बच्चों को लिट्टी चोखा खाने का मन करने लगता है। तो इधर बारिश हो रही है तो इधर हम बना रहे हैं लिट्टी और चोखा। तो देखिए, ये मैं अप्पा पैन मंगाई थी अमेज़न से। आज मैं इसी में बना के दिखा रही हूँ कि कैसे बनाते हैं। तो इसके लिए मैंने दो प्याज ले लिए, बड़े बड़े ये प्याज। इसके हम छोटे छोटे टुकड़े कर लेंगे। तो प्याज को छोटे छोटे काट के डालेंगे तो सत्तू में बहुत अच्छा लगता है। चने का सत्तू मिलता है पैकेट वाला, हम वही लाए हैं। अब पता नहीं कैसा होगा, बढ़िया है कैसा होगा, लेकिन अच्छा ही रहता है पैकेट में भी। तो हम प्याज को छोटा छोटा काट लेंगे, एकदम बारीक बारीक। जितना प्याज में मसाला डालेंगे सब उतना अच्छा लगता है टेस्ट। यानी कि ये प्याज, लहसुन, इससे टेस्ट आता है सत्तू में। तो कोई तो पीस के भी डाल लेते हैं, लेकिन पिसा हुआ में उतना टेस्ट नहीं आता है जितना कटिंग करके आता है। तो हम देखिए धीरे धीरे छोटा छोटा करके सारा प्याज काट लेते हैं। <clears throat> तो प्याज कट गया, रख लेते हैं प्लेट में। <clears throat> और प्याज में इसमें डालेंगे और हरी मिर्च, अपना स्वाद के अनुसार हरी मिर्च डाल लें, जितना तीखा खाना आपको। तो हरी मिर्च भी काट लेती हूँ। और लहसुन लहसुन में से तो इसमें बहुत अच्छा ही टेस्ट आता है। तो लहसुन को भी हम बारीक बारीक काट लेते हैं। देखिए हमने लहसुन छील लिया, कम से कम <clears throat> एक के लिए, उसको हम छोटे छोटे टुकड़े में काट लेते हैं। जो लोग बिहार के होंगे उसको तो पता ही होगा लिट्टी चोखा कैसे बनता है, क्योंकि वहाँ का तो फेमस है। और ये मैं अदरक ले ली हूँ, इसको भी छोटा छोटा काट लेते हैं। तो इसमें लहसुन, प्याज, हरी मिर्च, अदरक, इतना ये सब सब तो ज़रूरी है, इसके बगैर तो मज़ा ही नहीं आएगा।
और नींबू अपना जितना आप खट्टा खा सकते हैं, जितना खट्टा रहेगा उतना अच्छा लगेगा। तो ये मेरे नींबू छोटा छोटा है, चार नींबू है तो इसको भी हम काट लेते हैं। और नींबू का रस तो देखिए मैंने सारा कुछ काट के ले लिया है। उधर प्याज, लहसुन, अदरक, मिर्ची और नींबू। और इधर ये मेरा सत्तू आधा आधा किलो है। इसको हमने छान के ले लिया है। अब इसमें सारे जो काट के रखे हैं मिला देती हूँ। अब मिला के इसको सबको अच्छी तरह से मिलाएँगे जब तक इससे खुशबू ना आए, आने लग जाए। और एक छन्नी ले लेते हैं, उसमें से नींबू का रस निचोड़ लेते हैं ताकि इसमें बीज ना जाए। ऐसे अगर हम डायरेक्ट डालेंगे तो बीज चला जाएगा, उसमें बीज कड़वा लगेगा। तो छन्नी में बहुत अच्छा से निचोड़ा जाता है। तो हमने ले लिया नींबू का रस। आप लोग अपने हिसाब से जितना सत्तू होगा उस हिसाब से बनाइएगा। और बस इसका टेस्ट लाने का ये तरीका है कि आप जितना इसको मिला सकते हैं। और इधर देखिए हमने ले लिया स्वाद अनुसार नमक, अजवाइन और कलौंजी। और इसमें डालेंगे अब थोड़ा सरसों तेल। तो अब इसको भी डाल के अच्छी तरह से मोयन करेंगे या मिलाएँगे। अच्छी तरह से मिलाते मिलाते इससे खुशबू आने लग जाता है। देखिए कैसा कलर चेंज हो गया मिला मिला के। कम से कम इसको हम सात मिनट, पाँच सात मिनट से मिला रहे हैं। तो सत्तू बन के तैयार हो गया इधर। अब हम करते हैं इधर चोखा की तैयारी। तो चोखे के लिए मेरा बैगन है मीडियम साइज़ का, तीन बैगन है। हम देख लेते हैं इसको अच्छे से काट के, कीड़ा उड़ा तो नहीं है। और आज हम बैगन का चोखा गैस पे पका के नहीं बनाएँगे, ना पानी में उबाल के, हम अलग ही तरीके से बनाएँगे। तो आप लोग देखिएगा ध्यान से, पूरा देखेंगे तभी पता चलेगा कि मैं आज नया स्टाइल से बना रही हूँ चोखा। और ये चोखा खाने में बहुत ही टेस्टी लगता है। तो अगर आप आधा वीडियो देखेंगे तो आपको पता ही नहीं चलेगा, इसीलिए पूरा देखें और फिर बताएँ कमेंट में क्या कैसा बना मेरा इस चोखा। तो उधर हम दो दो टुकड़े बैगन काट लिए। इधर टमाटर पे भी हम थोड़ा चीरा लगा लेते हैं, क्योंकि अगर ये साबुत रहेगा हम और इसको फ्राई करेंगे तो ये फटफट आवाज़ करेगा और उड़ेगा।
और इधर हम आलू भी ले लेते हैं। आलू भी नहीं उबालेंगे हम, आलू भी छील के ले लेंगे। ये चिप्सोना आलू है, ये बहुत जल्दी गल जाता है। या पानी में या फ्राई जैसे भी करेंगे, बहुत जल्दी हो जाता है। तो आज हम सबको फ्राई करके बनाएँगे चोखा। तो आलू को भी छोटे छोटे टुकड़े कर लिए ताकि फ्राई करने में जल्दी ये सही से हो जाए। और हम इधर आटा गूंद लेते हैं लिट्टी बनाने के लिए। तो देखिए आटा हम गूंद रहे, आटा में मतलब ज़्यादा टाइट या ज़्यादा लूज नहीं गूंदना है। टाइट ही रखना मतलब ज़्यादा लूज नहीं करना है, रोटी जैसा नहीं, उससे थोड़ा टाइट, ताकि भरने में सही हो सत्तू। तो हम इधर आटा वाटा गूंद के रख लेते हैं, फिर हम चलेंगे उधर गैस की ओर, फिर उधर बनाएँगे हम चोखा का तैयारी करेंगे। तो देखिए आटा गूंद गया, अब हम रख देते हैं उसको रेस्ट के लिए। अब इधर देखिए हम आ गए गैस पे, गैस के पास, तो उसमें कढ़ाई रख दिया और मैं इसमें डाल रही हूँ देसी घी। मैं इसे घी में फ्राई करूँगी तो बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है घी में। देखिए घी डाल दिया कढ़ाई में, उसमें हम बैगन डाल दिए और बहुत जल्दी गल जाएगा इसमें, ये सीज जाएगा और टेस्ट तो इतना अच्छा आएगा कि पूछिए मत। तो हम ऐसे धीरे आँच करके इसको पलट पलट के बैगन फ्राई कर लेते हैं। ये फ्राई करते करते ही देखिए गल गया और बहुत अच्छा से ये होता है इसमें। जैसे आप गैस पे बनाते हैं, उबालते हैं, उससे अच्छा होता है फ्राई करके। तो मैं भी ये वाला स्टाइल पहली बार ही बना रही हूँ। इधर हम देखिए आलू भी डाल दिए हैं, आलू भी फ्राई कर लेते हैं। तो देखिए आलू भी डाल के हम इसको पलट पलट के इसको भी फ्राई कर लिए। आलू हो गया मेरा फ्राई। अब टमाटर, तो टमाटर भी डाल दिए। अब इसमें हरी मिर्च भी डाल देंगे, लहसुन भी डाल देंगे और सबको फ्राई करके देखिए एक प्लेट में निकाल लिए। अब ये ठंडा हो गया, अब हम सबको छील लेते हैं और बहुत आसानी से ये छील भी जाता है। देखिए बहुत आसानी से छिलका उतर रहा है इसका, <clears throat> कोई दिक्कत नहीं है कि हाँ मतलब फ्राई हुआ तो नहीं नहीं होगा। टमाटर भी छील रहा है अच्छी तरह से।
और बारिश के मौसम में litti chokha खाने में तो बहुत मज़ा आता है। तो टमाटर भी देखिए छिल रहा है। अब सब छिल गया, अब हम इसको सबको मैश करेंगे अच्छी तरह से। एकदम बारीक बारीक चूर देंगे सबको। तो देखिए मैंने हाथ से सबको मसल रही हूँ। बहुत ही देखिए, बहुत ही अच्छा बनता है चोखा। अब इसमें हम डाल देते थोड़ा नमक, स्वाद अनुसार नमक। और <clears throat> थोड़ा डाल देंगे इसमें तेल। तो ये वाला चोखा बहुत ही अच्छा लगता है खाने में, बहुत ही टेस्टी। और ये कच्चा तेल डाल देंगे ना, इससे और स्वाद बढ़ जाता है। तो देखिए इधर मेरा चोखा तैयार हो गया। अब हम चलते हैं लिट्टी बनाने के लिए। तो मेरा आटा भी हो गया था, पाँच मिनट गूंद के रख दिए थे। अब हम गोल गोल लोई बना लेते हैं और इसमें हम एक दो दो चम्मच करके सत्तू भर लेते हैं और अच्छा से ऊपर से दबाते हुए इसको गोल गोल कर लेते हैं। ये हम बहुत बड़ा भी नहीं बना रहे हैं, बहुत छोटा भी नहीं, मीडियम साइज़ का। देखिए इतना बड़ा। तो हम इसी तरह करके गोले बना बना के कम से कम वो पैन में मेरा एक बार में बारह बनेगा। तो हम बारह में जब तक सत्तू भर लेते हैं। ऐसी कटोरी जैसा बनाएँगे आकार और उसमें सत्तू इतना ही भरेंगे जो कि ताकि फटे ना साइड से। और ऐसे ही गोल गोल बना लेंगे। तो देखिए हमने ऐसे करके बना लिया। ये बारह बना लिए हमने और ये पैन में एक बार में बारह बनेगा। तो देखिए पैन मैंने मंगाई थी अमेज़न से, ये फिलिप्स का है। इसमें बहुत अच्छा बनता है बिना तेल घी का। देखिए हमने इसमें कुछ भी नहीं डाला, ना तेल ना घी, कुछ नहीं। तो हम सब में डाल देते हैं एक करके। और इसके साथ ढक्कन भी आए, उसको हम अच्छी तरह से ढक देते हैं। मैं भी पहली बार बना रही हूँ इसमें, देखते हैं कैसा बनता है।
तो देखिए हमने ढक ढक के रखी हूँ। <clears throat> पाँच मिनट हो गया, अब हम ढक्कन हटा के देखते हैं। तो एक तरफ़ सीख गया, अब हम इसको पलट रहे हैं। इसके साथ एक लकड़ी का आया है पलटने वाला, तो हम इसको पलट पलट के सेक लेते हैं दोनों तरफ़। तो देखिए कितना अच्छा सेक सेक रहा है एकदम, जैसे लग रहा है हम आग में सेक रहे हैं। तो हम फिर पलट के फिर ढक दिए ढक्कन। अब फिर देखते हैं ढक्कन हटा के। तो देखिए चारों तरफ़ से सीख गया अच्छा से, बहुत ही अच्छा बना है इसमें। तो आप लोग को भी अच्छा लगा हो तो ज़रूर मंगा लीजिएगा, बहुत अच्छा बनता है। मैं इसको एक तोड़ के दिखा रही हूँ, अंदर तक एकदम पक गया है। तो देखिए कितना अच्छा लिट्टी बना है, बहुत अच्छा सीख गया अंदर से। तो आप लोग को मेरा बनाने का तरीका कैसा लगा ज़रूर बताइएगा। और देखिए हमने उसे नि, निकाल के सीधा हमने घी में डाल दिए। घी में थोड़ा सा लीजिए फ्रेंड, मेरा litti chokha बन के तैयार है।
तो
आप लोग भी खाइए और बताइए आप लोगों में से किसको किसको पसंद है, कमेंट में ज़रूर बताइए। और मैं इसी तरह रेसिपी लेके मिलूँगी अगले वीडियो में। तो तब तक के लिए बाय।